social media हम सभी के ज़िंदगी में एक महत्वपूर्ण रोल अदा करता है। ऐसे में कभी-कभी कूल दिखने के लिए हम बढ़ा चढ़ाकर चीज़ें दिखा देते हैं जो उस समय तो खूब वाहवाही बटोरती है, लेकिन बाद में किसी बड़ी मुसीबत का जरिया भी बन जाता है। कुछ ऐसा ही होता है आज की फिल्म the ex में, जहां एक मामूली फेसबुक पोस्ट ने साशा की नॉर्मल जिंदगी को बदल कर रख दिया। ये कहानी है Russian horror thriller film the ex की, जो हम आज की वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे। तो पहले सीन में हम मिलते हैं साशा नाम के हाई स्कूल स्टूडेंट से, जो अपने दोस्त ओलेग की मदद से एक फेक फोटो फेसबुक पे पोस्ट करता है, जहां हम साशा को एक अनजान लड़की के साथ देखते हैं। साशा सबसे कहता है कि ये उसकी गर्लफ्रेंड है। अब कहानी कुछ साल आगे पहुंच जाती है, जहां हम साशा और उसकी फियांसे कात्या को अपने दोस्त ओलेग और जेनिया के साथ अपनी इंगेजमेंट सेलिब्रेट करते देखते हैं। इसी दौरान कात्या कहती है कि किसी ने साशा के फेसबुक पेज पर उसकी एक पुरानी मेमोरी शेयर की है, जहां वो उसी हाई स्कूल वाली गर्लफ्रेंड के साथ दिख रहा था। इस बात पे कात्या साशा को कन्फ्रंट भी करती है और साशा कहता है कि जरूर किसी ने उसके साथ मजाक किया होगा और उस मेमोरी को डिलीट कर देता है। घर पहुंचने के बाद कपल क्लोज आते हैं, जहां हम बैकग्राउंड में एक न्यूज देख पाते हैं जिसमें किसी लड़की ने एक वेडिंग फंक्शन में जाकर ग्रूम को गोली मार दी थी और फिर वो खुद को भी मार ली। सुबह जब कात्या की नींद खुलती है तो वो बिस्तर से थोड़ी दूर पर किसी अनजान आकृति को खड़ा देखती है। कात्या डर के साशा को उठाती है और साशा के मुड़ने पे कात्या को वहां एक डीमन की शक्ल दिखती है, जिसे देखकर वो चीख उठती है। इसी वक्त यहाँ साशा आ जाता है और उसे संभालता है। अब इस इंसिडेंट के बाद हम कात्या और जेनिया को देखते हैं और ये दोनों स्विम करने आई थी। स्विम के दौरान कात्या को पूल के दूसरी तरफ से फिर वही आकृति दिखती है जिसने एक स्विम सूट पहना हुआ था और अचानक ही वो पूल में कूद जाती है, लेकिन पानी में चेक करने पर कात्या को कोई नहीं दिखता। कुछ देर बाद वहां अंधेरा छाने लगता है और पूल में भी धुआं भर जाता है। कात्या को एक फेंट सी आवाज सुनाई देती है जहां कोई उससे कहता है कि ही is mine. ये सुनकर कात्या बहुत डर जाती है और भागकर चेंजिंग रूम में पहुंचती है, जहां वो फिर एक डरावनी आकृति को देखती है जिसकी शक्ल जली हुई थी। तभी उसी पल जेनिया यहाँ आती है और वो कात्या को घर ले जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि फेसबुक की फोटो वाली लड़की साशा को मैसेज करती है और उससे बातें करती है। साशा इससे काफी सरप्राइज हो जाता है और इस बारे में ओलेग से बताता है। ओलेग को डाउट होता है कि आखिर इस लड़की को साशा का नंबर मिला कैसे, क्योंकि वो लोग इसका नाम भी नहीं जानते थे। इस पर साशा कहता है कि इस लड़की ने उसे मिलने के लिए बुलाया है और वो डिसाइड नहीं कर पा रहा कि उसे जाना चाहिए या नहीं। अब नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कात्या की हालत काफी खराब होने लग गई थी और वो घर से बाहर निकलना भी बंद कर दी थी। एक दिन जेनिया साशा से कात्या के बारे में पूछती है, लेकिन साशा उसे ही उल्टा सीधा सुना देता है, सेइंग कि वही कात्या को उसके खिलाफ भड़का रही होगी और उसे उनसे दूर रहना चाहिए। यहाँ हमें पता चलता है कि साशा और जेनिया का पास्ट में एक रिलेशनशिप रहा था जिसे जेनिया आज तक मूव ऑन नहीं कर पाई थी। यहाँ साशा को फिर से फेसबुक वाली लड़की का मैसेज आता है और इस बार यह मैसेज कात्या देख लेती है, जिसके बाद उनका काफी झगड़ा हो जाता है और वो उसे घर से निकाल देती है।
साशा के जाने के बाद कात्या सारी बातें जेनिया को बताती है और उसे घर बुलाती है। इसके बाद कात्या इंटरनेट पे इस लड़की के बारे में पता करने की कोशिश करती है। इंटरनेट पे उसे वही न्यूज आर्टिकल मिलता है जो हमने फिल्म की स्टार्टिंग में देख रखा है। इस न्यूज को देख के कात्या को पता चलता है कि इस लड़की का नाम मारिया है और इसकी मौत शूटिंग के दौरान एक हफ्ते पहले ही हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, और इसी के पैरेलल में हम ये भी देख पाते हैं कि ये एंटिटी कात्या को और डराने लग गई थी। कात्या को अपने आसपास एक काला लिक्विड दिखाई देता था जिससे कि उसके चारों ओर की चीजें जलती हुई सी मालूम होती थी। तो एक समय अचानक से कोई अदृश्य शक्ति कात्या को हवा में उठा देती है, जिसके बाद उसका सर सामने की दीवार से टकरा जाता है। इसके बाद कात्या की नींद हॉस्पिटल में खुलती है, जहां साशा उसे बताता है कि उसे जेनिया और वो हॉस्पिटल लेकर आए हैं क्योंकि वो बेहोश हो गई थी। यहाँ कात्या साशा को बताती है कि उसकी एक्स गर्लफ्रेंड मारिया की मौत एक हफ्ते पहले हो चुकी है और किसी ने उसका अकाउंट हैक करके उससे मैसेज किया है। ये सुनकर साशा का शक सीधा जेनिया पे जाता है और वो उसे काफी बुरा भला सुना देता है। जेनिया अपनी बात रखने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन जब साशा यकीन नहीं करता तो वो भी गुस्से में अस्पताल से निकल जाती है। नेक्स्ट सीन में हम जेनिया को उसके घर में देखते हैं, जहां अचानक उसके साथ भी कुछ अजीब घटनाएं होने लगती है। जेनिया का पेट पैरट अपने पिंजरे से गायब हो जाता है और उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई देती है। वो देखती है कि उसके कमरे में एक लड़की खड़ी है जो अंधेरे में एक साये की तरह उसे देखे जा रही है। यह आत्मा उसे भी हवा में उठा देती है और उसके बाद बड़ी बेरहमी से उसे मार डालती है। कुछ देर बाद यहाँ ओलेग आता है, जिसे जेनिया की लाश खून से लथपथ हालत में मिलती है। ओलेग उसी वक्त ये बात साशा को बताता है, जिससे साशा काफी परेशान हो जाता है। ना अस्पताल में कात्या की भी नींद खुलती है और वो अपने बगल वाले पेशेंट को अपने पास आता देखती है। पहले तो कात्या इसे बात करने की कोशिश करती है, लेकिन पास आते ही ये पेशेंट एक अजीब काली आकृति में बदल जाता है जो जलकर गायब हो जाती है। इससे कात्या बहुत डर जाती है और बाहर भागती है। बाहर कात्या को साशा दिखता है, जहां वो उसे संभालने की कोशिश करता है, लेकिन तब तक ये एंटिटी इन दोनों का पीछा करने लगती है। किसी तरह जान बचाकर ये दोनों बाहर आते हैं और कात्या यहाँ साशा से मारिया के बारे में पूछती है, जो आत्मा बनकर इनका पीछा कर रही थी। यहाँ साशा रिवील करता है कि ये लड़की कभी भी उसकी एक्स थी ही नहीं। जी हाँ, हाई स्कूल में ओलेग फोन रिपेयर का काम किया करता था, जिस दौरान उन्हें एक पुराने फोटो में मारिया की तस्वीर मिली थी और उन्होंने कूल बनने के लिए इसमें साशा को फोटोशॉप करके फेसबुक पे डाल दिया। यहाँ साशा यह भी कहता है कि उसकी तो मारिया के जिंदा रहते भी उससे कोई बात हुई ही नहीं थी। ये सुनकर कात्या उसे न्यूज आर्टिकल दिखाती है, जहां मारिया ने अपने एक्स के शादी में घुसकर उसे मार डाला था और फिर खुद को भी गोली मार ली थी। सच का पता लगाने के लिए ये दोनों मारिया के घर जाते हैं। तो मारिया के घर में इन्हें मारिया की माँ मिलती है जो उन्हें अंदर लाती है। यहाँ कात्या कुछ इंटरनल फीडिंग के लिए इस्तेमाल करने वाले फूड पैकेट्स देखती है, जिसपे मारिया की माँ बताती है कि उसके पति कोमा में है और उन्हें ही ट्यूब्स के थ्रू खाना खिलाया जाता है। यहाँ वो इन दोनों को अपनी बेटी की कहानी बताती है। मारिया की माँ का कहना था कि आज से सात साल पहले मारिया की शादी होने वाली थी। शादी से कुछ दिन पहले किसी ने इंटरनेट पे उसकी तस्वीर किसी दूसरे लड़के के साथ शेयर कर दी। इस बात से मारिया का फियांसे बहुत गुस्सा हो गया और मारिया के लाख कहने पर भी शादी तोड़ दी। यही नहीं, उसने मारिया के चेहरे पर एसिड फेंक दिया, जिससे कि मारिया की पूरी जिंदगी बर्बाद हो गई। सात साल तक मारिया ने खुद को कमरे में बंद रखा और कभी भी खुद को आईने तक में नहीं देख पाई। लेकिन जब कुछ दिन पहले उसे खबर मिली कि उसका एक्स बॉयफ्रेंड जेल से छूटने के बाद किसी और से शादी कर रहा था, तब उसे रहा नहीं गया और उसने अपने पिता के गन से उसे गोली मार दी। ये कहकर मरिया की माँ बहुत रोने लगती है और शाशा का सर शर्म से झुक जाता है। कात्या साशा को लेकर वहां से निकलती है और वो डिसाइड करते हैं कि उन्हें जल्दी से जल्द शादी कर लेनी चाहिए, जिससे कि ये आत्मा उनका कुछ भी ना बिगाड़ पाए। इसके बाद वो लोग ओलेग को एक मिरर लेकर बुलाते हैं क्योंकि अपेरेंटली जिंदा रहते मरिया को आईना से बहुत डर लगता था। तब तक मरिया की आत्मा बहुत वॉयलेंट हो चुकी थी और वो एक और आदमी को मौत के घाट उतार देती है। ना ओलेग शाशा और कात्या को लेकर अपने अंकल के पास जाता है जो कि एक प्रीस्ट थे। सारी बात समझने के बाद अंकल पहले तो यकीन नहीं करते, लेकिन उसी वक्त चर्च के बाहर मरिया की आत्मा आ जाती है जो उन पर हमला कर देती है। इसके बाद सभी लोग डोर वगैरह क्लोज करके मैरिज रिचुअल शुरू करते हैं। रिचुअल के दौरान मरिया बार बार उन पर हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन किसी तरह विधि पूरी हो जाती है। लेकिन उसी समय प्रीस्ट पीछे की तरफ गिर जाता है और मरिया चर्च के अंदर दाखिल हो जाती है। इसके बचाव के लिए जो आईना लाया गया था वो भी टूट जाता है और वहां आग लग जाती है, जिसमें ओलेग जलकर मारा जाता है। यहाँ कात्या को बचाने के लिए साशा उसे एक कमरे में बंद कर देता है और खुद मरिया को फेस करता है। कुछ देर बाद दरवाजा अपने आप खुलता है, जहां कात्या साशा को बेहोश पाती है। प्रीस्ट उसे कहते हैं कि शायद मरिया का अंतिम संस्कार अभी बाकी है, जिस वजह से उसकी आत्मा किसी शैतान के हाथ लग गई है। इसी वजह से वो चर्च में भी आ सकी और इतनी ताकत दिखा सकी। इस पॉइंट पे कात्या को मरिया के घर पर उसकी माँ की इंटरनल फीडिंग वाली बात याद आती है और वो साशा को प्रीस्ट के भरोसे छोड़ वहां जाती है। मरिया के घर पहुंचकर उसे मरिया की लाश ट्यूब वगैरह से कनेक्टेड मिलती है, जहां उसे मशीन्स पे जिंदा रखा गया था। यहाँ मरिया की मॉम कात्या पे हमला कर देती है और कात्या उन्हें समझाती है कि मरिया अब जा चुकी है और उन्हें उसे जाने देना चाहिए, क्योंकि उसकी आत्मा एक शैतान के हाथ लग गई है जो उससे ये कत्ल करवा रहा है। लेकिन उसकी माँ ये सब नहीं सुनना चाहती और तभी मरिया के रूम में आया डीमन कात्या पर हमला कर देता है और उसे भी मारने की कोशिश करता है। इस पॉइंट पे मरिया की माँ अपनी गलती समझ जाती है और मशीन्स वगैरह डिस्कनेक्ट कर देती है, जिससे कि मरिया की मौत हो जाती है और अंततः वो शैतान भी गायब हो जाता है। इसके बाद शाशा को भी होश आता है, जहां फाइनली हम कात्या और शाशा को साथ देख पाते हैं। लेकिन इस पल फिल्म वापस से फर्स्ट सीन पर आता है, जहां शाशा हाई स्कूल स्टूडेंट है और हम देखते हैं कि शाशा के अलावा ओलेग ने भी खुद को उस पिक्चर में फोटोशॉप किया था। तो दोस्तों ये थी एक्स मूवी की कहानी जो कि काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड है। यहाँ शाशा हाई स्कूल में एक अनजान लड़की के साथ अपनी पिक्चर एफबी पे डाल देता है, जिसकी वजह से उस लड़की की जिंदगी बर्बाद हो जाती है। अब सालों बाद जब ये हादसा होता है तब मरिया की आत्मा आजाद नहीं हो पाती और एक डीमन इस इंसिडेंट का फायदा उठाकर लोगों को मारने लगता है। अंत में कात्या मरिया को आजाद करवा देती है, जिससे कि सब ठीक हो जाता है। फिल्म के आखिरी सीन में हमें मालूम चलता है कि ओलेग ने भी फोटो को यूज किया था और शायद इसलिए वो आत्मा उसे भी मार डाली। ओवरऑल थीम यही है कि एक फोटो मात्र से किसी की जिंदगी बर्बाद हो सकती है एंड then लड़कियों पे कितना अत्याचार हो रहा है ये भी हमें बताया गया है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। साथ ही हमारे चैनल haunting tube को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियोस लाते रहते हैं। पीस।